एक नया Captain America आ चुका है, जिसे सुपर सोल्जर सीरम की कोई ज़रूरत नहीं है। एक प्रेसिडेंट जो कि वो बन गया है जिससे वो नफरत करता था, और एक सुपर सोल्जर की death. Captain America Brave New World का नया trailer प्रॉमिस कर रहा है कि हमें कुछ ज़बरदस्त देखने को मिलेगा। तो Brave New World के पिछले trailer ने ऑलरेडी बहुत कुछ बता दिया था, पर इस trailer ने माहौल को और खतरनाक बना दिया है। इस बार Captain America super soldier serum से इनहेंस्ड नहीं है, बल्कि टेक्नोलॉजिकली इनहेंस्ड है, जिसकी मदद से वो सुपर सोल्जर से भी ज़्यादा पावरफुल दिख रहे हैं। और इस trailer से ये फील आ रहा है कि ये नया Captain America बहुत ज़बरदस्त टक्कर देगा President Ross के Red Hulk को। हमें Red Hulk का भी पूरा लुक देखने को मिला और ये लुक शानदार है और यहाँ दिखने वाली डिटेल हमें बहुत कुछ बता रहे हैं। तो आइए हमेशा की तरह trailer के कान में घुस जाते हैं। हमेशा की तरह मैंने trailer का एक एक शॉट एनालाइज किया है, जहां से मुझे समझ आ रहा है कि हमें मूवी के सात अलग अलग हिस्सों की झलक मिली है यहाँ, जहां से मैं ये भी कह सकता हूँ कि हमें मूवी का trailer नहीं बल्कि मूवी के सात अलग हिस्सों का एक सेपरेट trailer मिला है। यहाँ नए Captain America की शुरुआती लड़ाई है, प्रेसिडेंट पर अटैक, Isaiah Bradley के जेल का इवेंट, सैमुअल स्टर्न की लैब की जांच, किसी कैरेक्टर का फ्यूनरल, और शायद हमें trailer बता रहा है कि यहाँ किसका फ्यूनरल हो रहा है, President Ross का Red Hulk बनना और Tiamut के पास होने वाली लड़ाई। पहले हिस्से की बात करते हैं, Captain America का इंट्रोडक्शन। हर Superhero मूवी शुरू होती है Superhero के इंट्रोडक्शन से, जहां उसे कई बार फाइट करते हुए दिखाया जाता है। यहाँ भी Captain America Sam Wilson को दिखाया जा रहा है उसके Falcon and the Winter Soldier वाले लुक में, वो कहीं पर उड़कर जाते हुए और ऊपर से ऐसे अटैक करते हुए दिख रहा है जैसे कोई एयर स्ट्राइक हो। ये बहुत कूल लगा मुझे और कहीं ना कहीं ये सीन मुझे याद दिला रहा है Captain America विंटर सोल्जर की ओपनिंग की, जहां Captain America स्टीव रॉजर्स भी ऊपर से उड़ते हुए नीचे आते हैं और बैट्रॉक और उसके पायरेट से निपटते हैं। पर ये सीन कहीं ना कहीं हमें बता रहा है कि ये नया Captain America बहुत एडवांस्ड है, यहाँ कोई पानी नहीं है, वो सीधा जमीन पर आकर गिरा और आते ही उसने बिना किसी को हाथ लगाए पहले अपने शॉक वेव से सबको गिराया। अब ये कहना गलत नहीं होगा कि सैम के पास सुपर सोल्जर सीरम से मिली स्ट्रेंथ और एजिलिटी नहीं है, बल्कि उसके पास लिटरली एक सुपर सूट है। हम इस सीन में देख सकते हैं जहां वो लैंड हुआ कि कैसे उसका हेलमेट नैनोटेक से उसके फेस से हटा। प्लस ये सुपर सूट ही है, नहीं तो इस तरह की लैंडिंग पैरों को गुड बाय कहने के बराबर है। ये सीन क्लियरली लोगों को बता रहा है कि सैम विल्सन का Captain America अच्छे अच्छों को टक्कर देने की कैपेबिलिटी रखता है। और यही सीन आंसर भी है trailer में रॉस की बात का कि सैम स्टीव रॉजर्स नहीं है, वो बहुत अलग तरीके का Captain America है। अब जहां ये लड़ाई हो रही है इस जगह को देखा जाए तो ऐसा लग रहा है कि ये लोग मूर्ति चुरा रहे हैं, पर टेंशन नहीं, कैप इन मूर्ति चोरों को चकनाचूर करने वाले हैं। अगले हिस्से की बात करें तो हमारे सामने आता है प्रेसिडेंट पर अटैक वाला सीन। पिछले trailer में हमने देखा था कि जनरल थैडियस थंडरबोल्ट रॉस, वो आदमी जो हमेशा से हल्क के पीछे था और कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबल है Avengers को डिवाइड करने के लिए, वो अब यूनाइटेड स्टेट्स का प्रेसिडेंट है, जो कि पिछले trailer में सैम को बोलता भी है कि उसके साथ मिलकर काम करे।
हमें यहाँ इस trailer में वही अटैक वाला नजारा दिखता है, जिसके लिए ऐसा दिख रहा है कि super soldier Isaiah Bradley responsible है, वही आदमी जिससे हम मिले थे Falcon and the Winter Soldier में। हालांकि यहाँ कुछ एक्स्ट्रा था, यहाँ शुरुआत में ही हमें कोई दिखता है आइसिया और बाकी सबकी फोटो खींचते हुए। इसके हाथ मुझे थोड़े हरे दिख रहे हैं, पर ऐसा लाइटिंग की वजह से भी हो सकता है। लेकिन जो फ्लैश ये आदमी मार रहा है उसका कुछ असर हुआ है आइसिया पर। हमें एक फ्लैश लाइट कहीं किसी लैब में भी दिख रही है, जहां पीछे हम कुछ फोटोज नोटिस कर सकते हैं। ये वो लोग हैं जो आइसिया के साथ ब्रेन वॉश हो जाएंगे और President Ross पर अटैक करेंगे। trailer में रूथ आगे बोलती भी है कि यहाँ पांच लोग थे और ये कोऑर्डिनेटेड अटैक था। हमें आगे इनमें से एक आदमी दिख भी रहा है जिसे President Ross मुक्का मार रहा है, जिनके पीछे हम देख सकते हैं आइसिया को सबकी पिटाई करते हुए। आइसिया एक सुपर सोल्जर है, जो नुकसान वो यहाँ पहुंचाएगा वो भयंकर होंगे। हमें आगे कहीं लिखा हुआ भी दिख रहा है रीसेट रॉस रीसेट अमेरिका, जहां हम नीचे एक मशीन देख सकते हैं जो कि किसी के ब्रेन के मॉडल पर कुछ कर रही है। तो ऐसा लग रहा है कि ना ही सिर्फ आइसिया और बाकी लोगों को ब्रेन वॉश किया जाएगा, बल्कि रॉस को Red Hulk बनाने के साथ उसके दिमाग के साथ छेड़खानी भी होगी, जहां कोई रॉस को पर्दे के पीछे से कंट्रोल कर रहा है। इन सबके पीछे सैमुअल स्टर्न का हाथ हो सकता है। सैमुअल स्टर्न का the leader है इस मूवी में, जहां हमें उसकी झलक भी मिल रही है आगे, पर हमें स्टर्न का चेहरा नहीं दिखाया गया। इस trailer के साथ थंडरबोल्ट्स का जो स्पेशल लुक आया है उसमें भी ऐसा ही हुआ है, जहां हमें सेंट्री अपने प्रॉपर फॉर्म में नहीं दिखा। अगला ब्रेकडाउन मैं उसका ही करने वाला हूं, तो रेडी रहना। वापस आए प्रेसिडेंट के अटैक पर तो आइसिया ने सबकी पिटाई करी और वो भाग गया, लेकिन बाहर उसे पकड़ लिया रूथ बैट सराफ ने, एक high ranking US government agent जो कि ब्लैक विडो भी रह चुकी है। यहाँ इस सीन में हम सैम विल्सन को भी देख सकते हैं। अब आगे हम देख सकते हैं कि आइसिया के बारे में बात करने के लिए सैम गया है प्रेसिडेंट के पास। मैंने आपको पिछले trailer ब्रेकडाउन में बताया था कि रॉस की हालत ठीक नहीं है और अब ये अटैक कहीं ना कहीं उसे मजबूर करेगा कुछ बड़े कदम उठाने के लिए। हमें यहाँ trailer डिवाइड होता भी दिखा। अब ये क्या सिंबलाइज कर रहा है ये उतना क्लियर नहीं है, पर मेरे हिसाब से इस अटैक को करवाने वाला डिवीजन चाहता है। डिवीजन लोगों के बीच अपने फायदे के लिए, जहां आधे लोग प्रेसिडेंट का साथ दे किसी लड़ाई में और आधे लोग ना दे। trailer में ये डिवीजन आप बहुत जगह देख सकते हो, जहां आगे हम देख सकते हैं रॉस और सैम को अलग अलग side. Captain America movies mainly political thriller होती है, जहां Captain America एक चीज के लिए लड़ते हैं, आजादी। स्टीव रॉजर्स वाली Captain America ट्रिलॉजी का ग्राउंड था आजादी। पहले आजादी नाजी बुली से, फिर आजादी हाइड्रा के टारगेट होने से, फिर आजादी Superhero हीरोज की कि उन्हें हक है लोगों को बचाने का। और सैम विल्सन की इस Captain America स्टोरी में भी लड़ाई है आजादी से सोचने की, बजाय कि किसी के बहकावे में आकर आपस में डिवाइड हो जाएं। अगला हिस्सा है Isaiah Bradley का जेल में होना। ये trailer शुरू ही हुआ था आइसिया के जेल में दिखने से और उसके सैम को बुलाने से।
आइसिया सैम को बताता है कि कुछ हुआ है जिसने उसे मजबूर किया वो सब करने के लिए जिसके लिए वो जेल में है। अब जब आइसिया ये सब बता रहा है तो हमें वही मॉन्टाज दिखाया जाता है प्रेसिडेंट पर अटैक करने वाला, पर पीछे जो साउंड इफेक्ट हमें सुनाई दे रहा है वो फील दे रहा है आइसिया के ब्रेन वॉश होने की। अब बेचारे आइसिया को अभी अभी रिकग्निशन मिलनी शुरू हुई और आगे हम देख सकते हैं कि कोई उसके जेल सेल में गोली चला रहा है, जहां रूथ उसे रोकने आई है। ये सीन क्लियरली तो नहीं, पर कहीं ना कहीं ये बता रहा है कि ये आदमी आइसिया को गोली मार देगा। इसी बात पर बात करते हैं फ्यूनरल सीन की। हमें पिछले trailer और इस trailer में भी किसी का फ्यूनरल दिख रहा है। बहुत चांसेस है कि ये फ्यूनरल आइसिया का हो। हालांकि मैंने आपको अपने पिछले trailer ब्रेकडाउन में बताया था कि इस मूवी में लिव टाइलर की बेटी रॉस भी है और हमें वो पिछले और इस trailer में कहीं नहीं दिखी, तो मुझे डर है कि ये फ्यूनरल बेटी का भी हो सकता है, क्योंकि कॉमिक्स में जब बेटी रॉस मरती है तभी उसके पिता थेडियस रॉस Red Hulk बनते हैं। इसके बारे में और जानने के लिए मैं आपको हमारी Red Hulk explain video recommend करना चाहूंगा। trailer में आइसिया सैम को बुलाते हैं अपने साइड की स्टोरी बताने के लिए और वो उसको कहते हैं कि ध्यान रखे, जिसके बाद अगर आइसिया मारा गया तो अब सैम मामले की जड़ तक पहुंचना चाहेगा। इसी बात पर आते हैं अगले हिस्से पर, सैमुअल स्टर्न की लैब। हमने पिछले trailer में देखा था कि सैम विल्सन वॉकिन टॉरिस के साथ मिलकर किसी लैब की छानबीन कर रहा है, जहां कुछ यूएस सोल्जर्स उस पर अटैक कर देते हैं। हमें इस trailer में भी ये नजारा दिख रहा है, बस यहाँ फर्क ये है कि इसमें उसका साथ देगी रूथ, जिसका ब्लैक विडो Action जबरदस्त लग रहा है। अब रूथ यहाँ सैम का साथ क्यों देगी, इसका रीजन हो सकता है कि उसने देखा था कि किसी ने आइसिया को मार दिया था। पर आगे हम देखते हैं कि इन तीनों की छानबीन की वजह से उन्हें आर्मी वाले पकड़कर ले जाएंगे, जहां हम देख सकते हैं कि उसकी शील्ड भी ले ली गई है। अब माहौल थोड़ा क्लियर हो रहा है सैम के लिए कि स्टर्न, जो कि the incredible Hulk में हुए इवेंट की वजह से लीडर नाम का विलन बन गया था, वो रॉस को कंट्रोल कर रहा है एक लड़ाई करवाने के लिए। कौन सी लड़ाई, इसके बारे में हम बात करेंगे अगले सेक्शन में। अब आते हैं Tiamut के पास होने वाली जंग पर। ये है मेन मुद्दा मूवी का। सेलेस्टियल Tiamut निकला एटर्नल्स मूवी में धरती से, पर सरसी ने उसे रोक लिया। अब मैंने आपको पिछले trailer ब्रेकडाउन में बताया था कि Tiamut में पाया गया है लिक्विड मेटल और Adamantium, जिसमें कैपेबिलिटी है गामा रेडिएशन को एब्जॉर्ब करने की। दूसरी कंट्रीज वकांडा के वाइब्रेनियम का मुकाबला इस ओर से ही कर सकते हैं, इसीलिए सब इसके पीछे पड़े हैं। जापान पहली कंट्री है जो इस लिक्विड ओर को सॉलिड मेटल में बदल सकते हैं और सैमुअल स्टर्न इस मेटल के पीछे पड़ा है। मूवी में रोजा सालाजार भी है डायमंड बैक के रोल में, जो सैमुअल स्टर्न के लीडर के साथ है। अब Captain America को शायद थोड़ा आइडिया है कि रॉस को कौन कंट्रोल कर रहा है, इसीलिए वो इस Adamantium वॉर को रोकना चाहता है। और यहीं आता है trailer का ये सुपर ऑसम नजारा, जहां Captain America फाइटर प्लेन्स का सामना कर रहे हैं। अब यहाँ आगे एक सीन में हमें वॉक इन दिख रहा है हवा से गिरते हुए। यहाँ लड़ाई बहुत भयानक होने वाली है, जहां हम देख सकते हैं मिसाइल्स फायर हो रहे हैं और Captain America अपनी शील्ड से इन्हें रोक रहे हैं। अब मुझे डाउट है कि ये फाइनल फाइट सीक्वेंस है कि नहीं, क्योंकि फाइनल फाइट सीक्वेंस वाली वाइब इस अगले हिस्से से आ रही है। Captain America वर्सेस हल्क। अब trailer का एंड भी इसी सीक्वेंस पर होता है, रॉस के Red Hulk बनने और Captain America का उसे रोकने से। ये नजारा बहुत जबरदस्त है, पर मेरा ध्यान गया Red Hulk के जमीन को छूने और वहां कपड़े के जलने पर।
ये है कॉमिक एक्यूरेट Red Hulk जो कि हीट रेडिएट करता है। अभी इस ट्रेलर के साथ मूवी का पोस्टर भी सामने आया है, जहां हम देख सकते हैं रॉस के Red Hulk को शील्ड को पंच करते हुए, जहां पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट पर चिंगारी निकल रही है। ये है Red Hulk की हीट का असर, प्लस यहाँ Captain America का विंग्स को खोलना और उसके साथ रेड विंग्स का दिखना बहुत बढ़िया नजारा है। ये मूवी लिटरली Sam Wilson को स्टैब्लिश कर देगी अगले Avengers लीडर के रूप में। अब यहाँ जो लड़ाई होने वाली है वो बहुत ऑसम होगी, जिसका आइडिया हमें Captain America के कार के दो टुकड़े करने वाले सीन से लग रहा है। अभी ऐसी भी खबर आ रही है कि Captain America की शील्ड और उनके विंग्स और सूट में Adamantium और वाइब्रेनियम का मिक्सचर ऐड होगा, जिसकी वजह से वो रॉस के Red Hulk का गामा एब्जॉर्ब करते हुए उसे टक्कर दे सकते हैं। मैं इस टॉपिक पर एक सेपरेट वीडियो बनाने वाला था कि कैसे नया Captain America Red Hulk से टक्कर लेगा, पर अब शायद ये ट्रेलर ही काफी है इस बात को समझने के लिए। ये ट्रेलर पिछले ट्रेलर से कई लेवल आगे है और दुख की बात यह है कि अभी मूवी के आने में तीन महीने बाकी हैं, तो इस ट्रेलर को देखने के बाद अब वेट करना तो बहुत मुश्किल है। पर आपका क्या कहना है इस नए ट्रेलर के बारे में? आप नए Captain America की स्ट्रेंथ के बारे में क्या कहना चाहोगे? क्या यहाँ सुपर सोल्जर सीरम की जरूरत है? प्लस Adamantium को लेकर आपको क्या कहना है? प्लीज हमें कमेंट में थोड़ा डिटेल में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कई सुपर स्टोरीज के लिए। आप जानते हैं कि स्टोरीज इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि अंत में सब स्टोरीज ही तो बन जाते हैं।